बदायू में दो बच्चों की निर्मम हत्या ने हर किसी को जग जोर कर रख दिया है जिस तरीके से आरोपियों ने इस वारदात को अंजाम दिया वो हैरान करने वाला है हैवानियत की सारी हदे पार कर दी गई, भरोसे और इंसानियत का कतल कर दिया गया और जिस रहस्यमाई तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया वो अपने आप में कई सवाल खड़े करता है इस वारदात की पूरी कहानी मैं आपको इस वीडियो के जरीए बताऊंगी लेकिन अगर अभी तक आपने न्यूज एट इन इंडिया के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले देखे मंगलवार को ये वारदात अंजाम दी गई और उसके बाद से ही बदायू के इस इलाके में जहां पर ये घटना होती है वहाँ तनाव का महल देखा जा रहा है लेकिन हुआ क्या ये हम आपको बताते हैं बदायों के सिविल लाइन थाना इलाके में दरसल आपको बता दें कि जनल लिगम में ठेकेदार है विनोध कुमार जो अपने परिवार के साथ वा रहते हैं चंद कदमों की दूरी है जो चौकी है वहाँ से चंद कदमों की दूरी पर इनका घर है और इनकी पतनी दरसल एक पारलर चराती है घर के अंदर ही यहीं पर इनके पडोस में सलून का काम करने वाले जिनकी नाई के दुकान हैं वो दो लोग शाम को पहुंचते हैं इनके घ और एक का नाम जावेद, तो साजित उसने कहानी सुनाई जो पार्लर चलाती है और माइला को कि उनकी पत्नी दरसल अस्पताल में भरती है, डिलिवरी होने वाली है उनकी और पैसे नहीं है उनके पैस, तो पैसे की मदद के लिए वो फर्याद करते हैं उनसे कि हमारी कुछ पहानी बताती है, उसके बाद 5000 रुपए की मदद भी वो इन आरोपियों को करती है, आरोपियों उसके बाद कहता है, यह जो पूरी घटना है, यह हम आपको चश्मदीद जो है, उन्होंने क्या कहा है, उसी की आधार पर बता रहे हैं, हमारी टीम भी वहां पहुंची तो वो कुछ दिर वहां आराम करना चाहते हैं, अब यही बात कहकर वो उपर की मंजल पर आराम करने गए और तब तक परिवार ने कहा कि ठीक है, आप बैठिये हम आपके लिए चाय लेकर आते हैं, इसके बाद परिवार में तीन बच्चे थे, इन बच्चों को बहला फु अलाकि दिखाते हुए, यह यू कहिए क्योंकि वहां पर शराब भी पी रहे थे, जो आरूपी थे, तो कुछ कांच की बोतले वो टूटी हुई थी, उस पर उनका पैर फिसल जाता है, और तब ही उस तीसरे बच्चे को मौका मिल गया भागने का, वो भागता हुआ नीचे थे, वो भागते हुए उपर की तरफ गए, और वो बच्चा यही बताने के कोशिश कर रहा था, कि उनके भाईयों के उपर, दो भाईयों के उपर अटाक कर दिया गया है, और जो तस्वीर वहां उन परिवार के लोगों ने देखी, वो इतनी विचलित करने वाली थी, कि उसके बाद से, जो उनका रोना शुरू हुआ, जो बिलखना उनका शुरू हुआ, वो अभी तक थम नहीं रहा है, लगातार बार बार परिवार यही गुहार लगा रहा है, और सवाल यही पूछ रहा है, कि आखिर उनकी क्या गलती थी, अब यहां पर मैं आपको यह बता लगाता रहा है कि तंटर मंत्र का चक्कर था, यानि कि जो आरोपी जुसने महिला से कहा था, कि उसकी पतनी असपटाल में अद्मिट है, डिलिवरी होने वाली है, उस ने इस बात का भी जिक्र किया कि अब तक जो डिलिवरी होनी थी, मन्दब पहले बी उसकी पतनी कि तौर पर आप इसे देखिए क्योंकि इसकी पुष्टी काई से भी नहीं हो पा रही है पूलस के पास भी फिलाल कोई थियोरी नहीं है परिवार का यह कहना है कि हमारी कोई आपसी रंजिश नहीं थी सिर्फ जान पहचान इस लिहाज से थी क्योंकि जो दुकान वो चला रह है इस से जोड कर देख रही है और जिस तरीके से एंकाउंटर हुआ है उस पर भी सवाल उठा रही है जबकि दूसरी तरफ जो बीजपी के नेता है उनका यह कहना है कि अगर कोई और पार्टी होती तो यह जितनी जल्दी हमने आक्शन लिया है वो आक्शन नहीं लिया जा है और हमें भी चाहिए आपको यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएगा